नमस्कार, Dr. Ram Manohar Lohia Avadh University में एडमिशन अपडेट की बात करें तो काउंसलिंग के लिए भी अपडेट आ चुकी है, या जिन कोर्सेज में एंट्रेंस एग्जामिनेशन होना है उसके लिए भी नोटिस आ चुकी है। D pharma, B pharma, M Ed, L L M और एल एल बी, इन पांच कोर्सेज़ के लिए जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो फिफ्थ सितंबर यानी पाँच सितंबर को होना है। और इसके अलावा जो एडमिट कार्ड है आपका वो एक सितंबर को आ जाएगा और एडमिट कार्ड में ही आपका सेंटर और टाइम दिया रहेगा, उसी के अकॉर्डिंग आपका एंट्रेंस होना है। ये आई होप कि यूनिवर्सिटी कैंपस में ही ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा। एंड आपकी काउंसलिंग की अपडेट आ गई है तमाम सारे कोर्सेज़ के लिए। वो काउंसलिंग का शेड्यूल भी वेबसाइट पे आ चुका है, तो वो शेड्यूल भी आप देख सकते हैं और मैं वो शेड्यूल आपको दिखा दे रहा हूँ। और पहले छब्बीस से ही काउंसलिंग होनी थी तमाम सारे कोर्सेज़ में, लेकिन वो तमाम कारणों से स्थगित कर दी गई है और वो अब आगे तो काउंसलिंग का भी शेड्यूल जारी हो चुका है। अंडर ग्रेजुएशन की बात करें तो B F A और B.Lib.I.Sc यानी लाइब्रेरी साइंस, इनकी काउंसलिंग कल यानी सत्ताईस को है। और B P E S bachelor of physical education और B S W इसकी काउंसलिंग अट्ठाईस को है। थर्टी फर्स्ट को काउंसलिंग है आपकी आपकी बी बी ए और बी सी ए नहीं बी बी ए की काउंसलिंग आपकी है और संत कबीर सभागार में होगी ये काउंसलिंग। बी सी ए की काउंसलिंग होगी एक सितंबर को और बी बी ए की वेट लिस्ट वाली काउंसलिंग दो सितंबर को, को होगी और बी सी ए की वेट लिस्ट वाली काउंसलिंग तीन सितंबर को होगी। इसके अलावा B Voc tourism and hospitality और B Voc mass communication and journalism, B Voc fashion designing and garment technology और B Voc in bachelor of performing इन सबका। इसके अलावा PG diploma in V L S I design, PG diploma in fashion designing और PG diploma in aroma technology, PG diploma in yoga, PG diploma in women studies, PG diploma in disaster management, PG diploma in dietetics and nutrition और PG diploma in arts and education और diploma in garment technology, diploma in French language, diploma in Awadhi. इन सारे कोर्सेज़ की जो आपकी काउंसलिंग है वो दो तारीख को सेकेंड अगस्त को होनी है, सुबह दस बजे से ग्यारह बजे तक या बारह बजे तक, ऐसे ही आपका टाइम है। और PG diploma in Awadhi Bhojpuri E D B cell में इनकी काउंसलिंग होगी और PG diploma in health and fitness management, diploma in strength and conditioning और डिप्लोमा इन गर्भ संस्कार, Korean language, Korean culture, Indo Korean social and cultural relationship, इनकी काउंसलिंग भी सेकेंड सितंबर को होगी। बात करते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज में M A economics and rural development, M A history culture and archaeology and M A adult and continuing education, M A M mass communication and journalism और M T A master of tourism administration और master of fine arts painting M F A और master of library sciences M F M P A master of performing arts, M A governance in public policy और M A in Hindi, M A in English, M A in Sindhi, M A in applied psychology, M A in Jainology, M A in drawing and painting. ये सभी आपकी काउंसलिंग थर्ड ऑफ सितंबर तीन सितंबर को होनी है सुबह दस बजे से कैंपस में। एम ए I R यानी इंटरनेशनल रिलेशंस और M A in strategic studies, M A in philosophy and religion, इनकी जो काउंसलिंग है इन तीन कोर्सेज़ की, वो आपकी जो काउंसलिंग है वो business management and entrepreneurship new campus में होगी। ये न्यू कैंपस आईटी कैंपस है, तो वहाँ इसकी काउंसलिंग होगी, यूनिवर्सिटी में नहीं होगी। यूनिवर्सिटी से लगभग एक डेढ़ किलोमीटर अलग वो कैंपस है, वहाँ पे होगी। और इसके अलावा मास्टर इन योगा थेरेपी, ये जो प्रोग्राम है इसकी चार सितंबर को काउंसलिंग होगी। M P H master of public health, इसकी भी काउंसलिंग चार को है। M A in sociology, M A in social work, masters of social work, तो दीक्षा भवन में इन तीन कोर्सेज़ की काउंसलिंग होनी है फोर्थ सितंबर को। और बी ए सोशियोलॉजी या एंशिएंट हिस्ट्री या English, Hindi, political science, philosophy, Jainology या इकोनॉमिक्स, उसमें अगर आप बी ए कर रहे हो तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि बी ए मेन कैंपस में कोर्सेज बी ए के नहीं हैं, ये आपके एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए सेंट्रलाइज्ड एडमिशन के लिए ये एप्लीकेशन है। तो छः सितंबर को इसकी काउंसलिंग है। बी एस सी मैथ्स और physics, chemistry, electronics, C S, geology, geography, इसमें भी कुछ कोर्सेज कैंपस में है, कुछ नहीं है, तो इनके लिए सात सितंबर को काउंसलिंग है। B S C biology, microbiology, chemistry, zoology, botany, environmental science, biotechnology, zoology eighth सितंबर को है। और बैचलर ऑफ कॉमर्स में बी कॉम का जो है मेन लिस्ट आपकी नौ तारीख को आउट होगी, नौ तारीख को उसके लिए काउंसलिंग है। और बी ए वेट लिस्ट का दस को है, बी एस सी वेट लिस्ट की काउंसलिंग ग्यारह को है, B S C biology wait list की काउंसलिंग तेरह को है। और M S C electronics, M S C environmental science, M S C और M A in geography, M S C in geology, M S C in geophysics, M B A in finance and control, M B A in agri business, M B A in hospitality management, master of tourism business administration and tourism management, इनकी फोर्टीन सितंबर को काउंसलिंग है। एम एस सी फिजिक्स और M S C mathematics, M S C biochemistry, M S C microbiology, M S C biotechnology सोलह को टेंटेटिव डेट्स हैं काउंसलिंग के लिए। और इसके अलावा अगर बात करते हैं अगर एम टेक की, तो M tech in mechanical engineering या Computer Science या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या Electronics एंड कम्युनिकेशन, इसकी पंद्रह सितंबर फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को उसकी काउंसलिंग है आईटी कैंपस में। तो ये काउंसलिंग की डिटेल्स हैं और डॉक्यूमेंट भी आपको बता देते हैं। हाई स्कूल के मार्कशीट और हाई स्कूल का सर्टिफिकेट यानी प्रमाण पत्र, अगर सीबीएसई बोर्ड में तो अलग अलग होता है, यूपी बोर्ड में सेम टू सेम होता है, वो आपको लेके जाना है। ट्वेल्थ का अगर रिज़ल्ट आउट हो गया है तो रिज़ल्ट लेके जाना है आपको और उसका प्रमाण पत्र अगर आ गया है। अगर मान लीजिए अभी मार्कशीट आपकी नहीं आई हुई है तो ऑनलाइन वाला रिज़ल्ट ही निकलवा के ले जाना है। और उसके अलावा आपको अपना आधार कार्ड और जो एप्लीकेशन आपने अप्लाई किया है वो निकाल ले जाइए और दो फ़ोटो हर हाल में आपको ले जाना है। डेबिट कार्ड से पेमेंट तुरंत करना होता है एडमिशन के समय, तो जो भी आपकी फ़ीस है वो यहाँ पे देख लीजिएगा, तो आपको फ़ीस वाला भी कार्ड आपको ले जाना है।
एडमिशन वाले पोर्टल पर ही आपको मिल जाएगा, एक कॉलम यहाँ पे मिलेगा कि डाउनलोड काउंसलिंग लेटर। तो जिन कोर्सेज़ की आपको काउंसलिंग करानी है तो काउंसलिंग लेटर भी आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे, डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, काउंसलिंग लेटर आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो काउंसलिंग लेटर भी आपको निकलवा के ले जाना है और इसके अलावा ये सारी चीज़ें आपको ले जानी है। फ़ीस स्ट्रक्चर के लिए फ़ीस तुरंत पेमेंट करनी होती है, ये आपको मैं फिर से बता दे रहा हूँ। एडमिशन तभी माना जाएगा जब आप फ़ीस पेमेंट कर देंगे। डॉक्यूमेंट्स में जो डॉक्यूमेंट ले जाने हैं मैं एक बार बता चुका हूँ, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ आपको, जो इसमें भी दिया हुआ है कि तो आप काउंसलिंग करा सकते हैं। और आपके जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी सवाल हैं या यूनिवर्सिटी कैंपस में आपको जो भी समस्या हो, आप यहाँ कमेंट बॉक्स में बताइए या फिर इंस्टाग्राम पे आप मैसेज करिए the university connection के पेज पे, या फिर आप टेलीग्राम पे भी जुड़ के अपनी समस्या बता सकते हैं। स्टे ट्यून्ड रहिए डॉक्टर Ram Manohar Lohia Avadh University से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए। धन्यवाद, नमस्कार।